राजस्थान में कांग्रेस के वरिष्ठ नेता शांति धारीवाल के हालिया बयान ने फिर से विवाद को जन्म दिया है। उन्होंने एक बार फिर से कहा कि राजस्थान मर्दों का प्रदेश है और इस पर भाजपा द्वारा बार बार सवाल उठाने का जवाब देते हुए कहा कि इसमें गलत क्या है। उनका यह बयान पिछले कुछ समय से चर्चा का विषय बना हुआ है, खासकर तब जब उन्होंने महिला बलात्कार के मामलों पर विधानसभा में बहस के दौरान ऐसा कहा था। शांति धारीवाल ने फिर से दोहराया अपना बयान, कहा राजस्थान मर्दों का प्रदेश है। उन्होंने आगे कहा, इसमें गलत क्या है। महिला सुरक्षा का सवाल उठाने वाले पहले आठ महीनों में सरकार की स्थिति देख लो। धारीवाल ने कहा कि राजस्थान में कई सूरमा पैदा हुए हैं और यदि वह ऐसा न कहें तो और क्या कहें। उनका यह बयान न केवल उनके अपने राजनीतिक विरोधियों को मौका दे रहा है, बल्कि इस पर समाज के विभिन्न वर्गों से भी प्रतिक्रियाएं आ रही हैं। उन्होंने यह भी बताया कि प्रदेश में महिला सुरक्षा का सवाल उठाने वाले लोगों को पिछले आठ महीनों में सरकार की स्थिति देखनी चाहिए। कांग्रेस के इस वरिष्ठ नेता ने भाजपा पर तंज कसते हुए कहा कि वर्तमान सरकार भजन कीर्तन करने वाली कंपनी बन गई है और उनके पास कोई स्पष्ट विजन या योजना नहीं है। इस प्रकार धारीवाल ने अपने बयान के जरिए न केवल भाजपा पर हमला किया, बल्कि अपने दल के प्रति भी एक तरह का समर्थन व्यक्त किया। राजस्थान में इस तरह के बयानों का राजनीतिक महत्व होता है और यह स्पष्ट है कि धारीवाल का यह बयान आगे भी चर्चा में रहेगा। उन्हें अपने बयान की गहराई और सामाजिक प्रभाव का ख्याल रखना होगा ताकि उनकी पार्टी की छवि को नुकसान न पहुंचे।